वेल्कम बैक तो मैं अनेदर निव वीडियो गाइस अभी मैं आया हूँ रॉयल एंट फिल्ड के शोरूम पे जो की बटेंगू में है मौंट बर्ड वीजिस के नाम से है यहां पे अननतनाग में तो आज हम मुझे आपके साथ एक इंफोर्मेशन शेयर करने रिगार्डिंग हंटर 350 जो कल लॉंच हुई थी एक्चली जो 7 अगस्त को लॉंच हुई थी तो आज में आपके साथ उसके सारे एक्सेशरी जो है वो शेयर करूंगा उसमें कौन-कौन सी आफ्टर मार्केट एक्सेशरी लगते हैं कंपनी वाली तो अगर आप चनल पर नए हैं तो प्लीज अगरी एक्सेशरी लगी हुई है मैं आपको वन बाइवन एक एक्सेशरी की प्राइज और एक्सेशरी का नाम बताऊंगा तो इस वीडियो को लाज तक जुरूर देखे आपको सारा पता चल जाएगा कि कौन से एक्सेशरी आपको कितने प्राइज में मिलेगी तो यह वाला कलर जो है यह मेरे को परसनली पसंद आया बड़ा ही जबदस कलर है तो गाइस सबसे पहले बात करेंगे हम बाइक के फ्रेंट से और बाइक के फ्रेंट में हम सबसे पहले देखेंगे यहां पे आप देख रहे हैं यहां पे एक स्क्रीन जैसा लगा हुआ है य यह भी आपको जो है company accessories में आएगा यह आपको बाइक के साथ नहीं आता है तो इसको जो बोलते हैं जो यह वाला आप सामने देख रहे हैं इसको बोलते हैं तिंटेड फ्लाइ स्क्रीन तिंटेड फ्लाइ स्क्रीन है यह बिल्कुल ब्लैक कलर में यह तिंट किया हुआ तो है आपको पड़ेगा 2350 रुपीज का यानि कि 2350 रुपई का आपको यह यहां पर रॉयल एंफिल्ड में पड़ेगा विदाउट मतलब अगर अगर एक्स्ट्रा लेते हैं तो यह आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे इस चीज के लिए तो गाइस अब फ्लाइ स्क्रीन से थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो आपको डजर पड़ी की इन इंडिकेटर उस पर इस बाइक का हज़ार जो है मैंने और रखा है ताकि आपको पता चले की इंडिकेटर कैसे हैं इसके तो गाइस जैसे आपको पता है कि जो कंपनी से आपको बाइक मिलती है उसमें आपको जो है बल्प का ओप्शन मिलता है इंडिकेटर में तो एलिड का ओप्शन नहीं मिलता है तो यह आपको जो है एक्सेसरी में यह वाला भी चीज आएगा तो यहाँ पर आप देख रहे ह यह LED Indicators यह black LED Indicators हैं तो guys इन Indicators में जो है आपको दो color options मिलते हैं Silver LED Indicators and black LED Indicators आप करते हैं इसके price की बात इसका जो price है आपको company पे इसका जो price पड़ेगा वो पड़ेगा 4750 रुपीज यानिके 4750 रुपई के आपको ये चारों पड़ेंगे और ये बड़े ही जबरदस लग रहे हैं उनका लुक बड़ा ही जबरदस है और अलग तो ये थी second accessories इसकी जो इस पर लगी हुई है अभी अब चलते हैं तीसरी की तरफ तो गाइस अभी इसमें जो तीसरी accessory लगी है Royal Enfield Hunter की जो इसकी अलग accessory बनाई गयी है वो है इसका इंजन गार्ड यानि कि जो को आप लेक गार्ड भी बोलते हैं तो ये आपको जो है कंपनी बे पड़ेगा और ये बाइक के साथ आपको नहीं मिलता है ये आपको एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा अलग से इसका जो प्राइस है वो है 3300 रुपीज इसको बोलते हैं ब्लैक लाज इंजन गार्ड तो ये देखे कुछ ऐसा दिखता है ये बिल्कुल डिफरेंट शेप है इसकी तो गाइस करते हैं बाइक के चोधे एक्सेसरी की बात यानि के हंटर 350 में जो है चोधे एक्सेसरी यहाँ पिलगी हुए है जो के इसका है संप गार्ड ये आपके इंजन को आपको बाइक के साथ नहीं मिलेगा यह भी आपको extra accessories में ही आएगा 3250 रुपई का आपको यह यहां पर रॉयर एंड फिल्ड पर पड़ेगा तो गाइज आते हैं लिष्ट के फिफते accessories पर जो कि आपको company भी लगानी पड़ेगी और बाइक के साथ बिल्कुल भी नहीं आपको मिलती है वो है इसकी जो यह seat आप देख रहे हैं यह black customizer seat आपको यहां पर मिलती है इसको अगर आपने लेना है तो आपने company वालों को यहां पर बोलना है कि हमें black custom seat चाहिए तो बिल्कुल अलग सी है इसकी stitching अलग दिखती है रोयल एंफेल्ड की बैजिंग यहां पर आप देख रहे हैं और साथ ही आपको यहां पर जो है seat में दो options मिलते हैं अगर आपको वाला भी पासंद होगा तो यहां पर तो लगा नहीं सकते वो है black signature bench seat तो वो भी आप बोल सकते हैं यहां पर और उसका प्राइज जो है वो 4500 सेम तो सीम रहेगा बट थोड़ा सा लूक में difference है तो यह था फिफ्थ एक्सेसरी जिसका जो अभी इस पर इंस्टॉल किया गया है तो गईज करते हैं hunter 350 के शिक्स एक्सेसरी के बात वो इसमें आप देख रहे हैं कि लगाया गया हुआ है आरेडी इंस्टॉल्ड है इसमें यह आप देखे यह जो आप देख रहे हैं जिसको मतलब यहा पर जो है आपको black passenger backrest mounts इंको बोलते हैं same to same आपको वैसे ही लगेंगे यह आपको इसलिए लगाने हैं क्यूंकि यह जो है backrest यह इसके साथ attach होता है इसके बगार यह बिल्कुल भी इसके साथ install नहीं हो सकता तो यह है इसकी जो यह है इसकी 6th accessory गाइज अब backrest mount का जो प्रा आपको यह यहां पर पढ़ेगा without backrest यह देखे यह आपको जो है यह दो आपको 1750 रुपीज के पढ़ेंगे तब ही आप यहां पर backrest जो है लगा सकते हैं तो इसका जो प्राइज है backrest pad का प्राइज जो है वो है एक हजार पचास रुपई यानि कि 1050 रुपीज का आपको कि टोटल पढ़ेगा तो दोनु मिला कि अगर आप कल्कुलेट करेंगी तो लगबग 2900 के आसपास आपको यह दोनु पढ़ेंगे तो बाके एक्सेसरी जो है वो हम शोरूम के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा क्यूंकि साथ ही हर एक हंटर के साथ अलग-अलग कलर की अपने-अपने कलर की हेल्मिट आपको यहां पे देखने को मिलेगी जो कि रॉयल एंफिल्ड ने बिल्कुल जबदस काम किया है इस बार और हर एक कलर के साथ अपना-पना हेल्मिट का ओप्शन रखा हुआ है तो गाई यह देखेए इसकी हल्मिट बिल्कुल ऐसा ही कलर भी आपको मिलेगा अंटर का तो उससे सबसे आपको same to same कलर हल्मिट में भी मिलेगा अब इसका जो प्राइज है इसका जो प्राइज है वो यह देखे ब्लू कलर की हल्मिट भी आपको यहां पे देखने को मिलती है एंड इसमें जो है आपको यलो कलर का ग्लास मिलता है जो के नाइट ड्राइविंग के लिए बड़ा ही जबर्दस चीज है और यह देखे बाइक के साथ कलर मैच होता है यह देखे इसका कलर भी ब्लू है और यहां पर है हल्मिट का कलर भी ब्लू है तो इस हिसाब से जो है रोयल एंफिल्ड ने इस बार कुछ नया करने की कोशिश की है बहुत बढ़ी बात है तो इसका प्राइज आपको यहां पर 2350 रुपीस इसका भी सेम प्राइज है यहां प वह भी मैं आपको आने वाले टाइम में सारी की सारी दिखाने की कोशिश करूंगा तो गाइस यह था आज का वीडियो एक्सेस्रीज के बारे में जो के रॉयल एंफिल्ड हंटर में लगती है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक शेर सबस्क्र